Hello and welcome to our YouTube channel Kashmir Civil Services Academy. आज हम indian polity के लेक्चर नंबर वन का पार्ट सेकंड करेंगे। पार्ट वन में हमने कंपनी रूल फिनिश किया है। आज हम पार्ट सेकंड में क्राउन रूल स्टार्ट करेंगे, जो बेसिकली बिगिन होता है 1858 से और हम ये बराबर 1947 तक पढ़ते हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे क्राउन रूल। इस क्राउन रूल में भी कुछ एक्ट्स पास होते हैं, for example government of India act 1858। फिर कुछ काउंसिल्स एक्ट पास होते हैं 1861 में, 1892 में और 1909 में। बेसिकली ये एक्ट्स जो थे काउंसिल्स एक्ट, ये रिलेटेड थे लेजिस्लेटिव काउंसिल के और इसीलिए इनका नाम पड़ गया काउंसिल्स एक्ट। इसके बाद हम दो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट्स पढ़ेंगे, 1919 का और 1935 का। फाइनली हम पढ़ेंगे इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट ऑफ 1947। जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 है, ये बेसिकली स्टार्ट होता है आफ्टर द रिवोल्ट ऑफ 1857, जब ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पे एट्रोसिटी ज़्यादा करती है। फॉर एग्जांपल एक कहा जाता है द एनफील्ड राइफल जो है वहाँ पे पिग फैट और काउ फैट का इस्तेमाल किया गया था, इसीलिए जो सोल्जर्स है उन्होंने विद्रोह किया ईस्ट इंडिया कंपनी का, और इसके रिगार्डिंग ही क्या बन गया, जो इम्पेटस बन गया for the enactment of government of India act 1858। इस एक्ट को कहा जाता है एक्ट ऑफ गुड गवर्नेंस। ये इंडियन हिस्टोरियंस नहीं कहते हैं, बेसिकली ये नाम दिया गया है ब्रिटिशर्स की तरफ से, एक्ट ऑफ गुड गवर्नेंस। क्यों? क्योंकि ब्रिटिश पार्लियामेंट ने बोला था अब इंडियंस पे ऐसे ही रूल किया जाएगा जैसे ब्रिटिशर्स पे रूल करते हैं ब्रिटिश पार्लियामेंट। तो 2 अगस्त 1858 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 पास होता है, जिसकी वजह से ईस्ट इंडिया कंपनी से एडमिनिस्ट्रेटिव रोल हटाया जाता है और वो क्राउन को दिया जाता है। जो क्वीन विक्टोरिया होती है वो यहाँ की मोनार्क बनती है और उसको एम्पेरस का खिताब भी मिल जाता है। इसकी वजह से जो इंडियन टेरिटरीज ऑफ ब्रिटेन थी उनको कहा गया ब्रिटिश क्वीन की टेरिटरीज।
ये इस एक्ट में पास हुआ। अब अगर हम बात करेंगे इसके फीचर्स की तो फर्स्ट फीचर क्या था? जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का पोस्ट रिप्लेस किया था by a post called as the viceroy of India, और लॉर्ड कैनिंग ऐसे फर्स्ट वाइसरॉय बन गए। इसने क्या किया, बेसिकली डबल गवर्नमेंट, जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल थी, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थे, board of control political affairs देख रही थी, court of directors commercial affairs देख रहे थे कंपनी की, और ये इस एक्ट में इन दोनों को खत्म किया गया। इसके बाद एक नया ऑफिस क्रिएट किया गया जिसका नाम रखा था secretary of state for India. Basically जो ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन बनता था, ये एक पार्लियामेंटेरियन ऑफ ब्रिटिश पार्लियामेंट था, ये एक कैबिनेट मिनिस्टर था जिसको एक एडिशनल ड्यूटी दी जाती थी और एक पोस्ट पे बिठाया जाता था जिसका नाम था secretary of state for India. ये secretary of state for India के और अपने 15 मेंबर्स थे, सो दैट कि ये देखे यहाँ पे कैसा रूल कर रहे हैं ब्रिटिशर्स।
के बाद बजट पहली बार इंट्रोड्यूस होता है इंडिया में 1960। अब हम पढ़ेंगे इंडिया काउंसिल्स एक्ट ऑफ 1861। अगर हम इस एक्ट की बात करें तो हमें याद आता है रिवोल्ट ऑफ 1857। 1857 में ऐसा क्या हुआ था कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी वो इसको एलिमिनेट किया गया as a ruler from India. किसकी वजह से किया? क्योंकि वहां पे सिपाही म्यूटिनी हुई थी। तो अब ब्रिटिश पार्लियामेंट को ये एक नेसेसिटी फील हो गई थी कि अगर हमें इंडिया में रूल करना है then the cooperation of the Indians is necessary. Cooperation of Indians के बगैर हम इंडिया पे अब रूल नहीं कर सकते। इस एक्ट के क्या फीचर्स थे? जैसे हमने पढ़ा था 1858 में क्या होता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 में क्या होता है कि जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया उनका नाम चेंज किया जाता है टू वाइसरॉय। अब इस वाइसरॉय ने क्या किया, इसको कुछ पावर्स दे गए जिससे वो कुछ इंडियंस को नॉमिनेट कर सकता है। और नॉमिनेट किसमें, देखिए दो प्रोसेस होती है, एक तो एग्जीक्यूटिव और लॉ मेकिंग प्रोसेस। ये वाइसरॉय जो है ये नॉमिनेट कर सकता है लॉ मेकिंग प्रोसेस में, यानी लेजिस्लेटिव काउंसिल में। इसीलिए इन एक्ट्स का नाम आप देखेंगे काउंसिल्स एक्ट 1861, यानी कुछ चेंज हो गई है रिगार्डिंग द लेजिस्लेटिव काउंसिल, और इन मेंबर्स को नॉन ऑफिशियल मेंबर करार दिया गया। नॉन ऑफिशियल मेंबर का मतलब है कि ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के पार्ट नहीं थे। ऐसे तीन मेंबर्स किए थे सिलेक्ट वाइसरॉय ने। कौन कौन थे वो? एक तो थे राजा ऑफ बनारस, महाराजा ऑफ पटियाला और सर दिनकर राव। आपने यहाँ पे देखा होगा लॉर्ड कैनिंग जो थे 1859 में एक सिस्टम लाते हैं जिसका नाम था पोर्टफोलियो सिस्टम। पोर्टफोलियो सिस्टम आज भी हमारी कंट्री में एग्जिस्ट करता है, जैसे हमारे एजुकेशन मिनिस्टर होते हैं।
वो क्या देखते हैं? वो एजुकेशन के अफेयर्स देखते हैं। अगर होम मिनिस्टर होगी तो वो होम अफेयर्स देखेंगे, अगर डिफेंस मिनिस्टर होगी तो वो डिफेंस मिनिस्टर। यानी इसका मतलब है अगर यहाँ पे कोई टीचर है फॉर एग्जांपल पॉलिटी, तो वो सारा नहीं देखता है, वो अपना सेक्शन एक देखता है पॉलिटी। इसका भी मतलब है कि पोर्टफोलियो उसको एक दिया गया है जिस पे उसको नजर गुजर रखनी है। तो ये जो पोर्टफोलियो सिस्टम ये लॉर्ड कैनिंग लाते हैं 1859 में। तब ये ऑफिशियल नहीं था, ये तब अनऑफिशियली था। उसने कुछ बंधु को कहा था कि आप इस पे नजर रखिए, एक को बोला आप रेवेन्यू मैटर्स पे नजर रखिए, दूसरे को बोला आप जस्टिस मैटर्स पे नजर रखिए, लेकिन ये ऑफिशियल नहीं था। तो एकोमोडेट दिस, लॉर्ड कैनिंग का 1859 वाला पोर्टफोलियो सिस्टम एकोमोडेट करने के लिए क्या लाया जाता है, इंडिया काउंसिल्स एक्ट में ये क्या किया जाता है, रिकॉग्नाइज किया जाता है। क्या इससे पहले अगर ये अनऑफिशियल था तो इंडिया काउंसिल्स एक्ट ऑफ 1861 में ये अब वैलिडेट किया गया। इसके बाद इसने एम्पावर किया वाइसरॉय को। क्या किया कि आप ऑर्डिनेंसेस इशू कर सकते हो। देखो ऑर्डिनेंसेस क्या होता है। अगर कल को कोई इमरजेंसी आती है, फॉर एग्जांपल अगर हम एग्जांपल लेते हैं कोविड की, जब कोविड हुआ तो, तो अगर हम एग्जांपल देखेंगे कि तब फॉर एग्जांपल अगर न तो राज्यसभा सेशन में था और ना ही लोकसभा सेशन में था। सेशन में मतलब होने का है कि वो तब प्रोसीडिंग्स नहीं कर रहे थे। अगर दोनों ना राज्यसभा कर रहा था ना लोकसभा कर रहे थे, यानी कि अभी तो पार्लियामेंट में कोई भी नहीं था, यहाँ से कोविड हो गया। क्या कोविड एक इमरजेंसी सिचुएशन नहीं है? क्या उसमें कोई लॉ नहीं बनाना है? ऑर्डिनेंस का मतलब ही होता है लॉ बनाना। लेकिन कब? जब कोई भी हाउस या राज्यसभा लोकसभा दोनों सेशन में ना हो, यानी कि वो दोनों पार्लियामेंट में अवेलेबल ना हो, तो तब इस एक्ट के थ्रू वाइसरॉय को पावर दिया गया कि आप एक ऑर्डिनेंस इशू कर सकते हो, यानी कि एक लॉ इशू कर सकते हो। और उस लॉ की लाइफ क्या होगी? उस लॉ की लाइफ सिक्स मंथ्स होगी। लेकिन ये जो ऑर्डिनेंस होगी ये बस इमरजेंसी में क्रिएट की जाएगी। जब इमरजेंसी होगी तभी ये ऑर्डिनेंस बनाई जाएगी, वरना नहीं कि जैसे बिहार में भी मैं आपको बोलूंगा, बिहार में भी ये ऐसा चल रहा था कि वो जो लॉ लॉज बना रहे थे वहां पे, असल में उन लॉज को कोई भी गवर्नमेंट नहीं बनाना चाहती थी और वो उसी को बाईपास करने के लिए वो वाया प्रेसिडेंट बनाते थे थ्रू ऑर्डिनेंसेस। सुप्रीम कोर्ट का इस पर एक वर्डिक्ट है कि आप ये बस इमरजेंसी सिचुएशंस पे यूज कीजिए, ऐसे ही आर्बिट्रेरीली नहीं यूज कीजिए। इसके बाद क्या होता है, जो सेंट्रलाइजेशन हुई थी, जो 1773 से सेंट्रलाइजेशन सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसीज पैदा हुई थी, जहां पे क्या किया था, governor general of Bengal designate किया था। फिर लास्ट स्टेप कौन सा था, 1833 में, उसमें गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाया गया।
इस एक्ट में, इंडिया काउंसिल्स एक्ट में क्या हुआ, डिसेंट्रलाइजेशन, यानी मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी जो थी उनके पास कुछ लेजिस्लेटिव पावर्स भी थे। इसके बाद हम पढ़ेंगे इंडिया काउंसिल्स एक्ट 1892। आप देखिए कांग्रेस 1885 में यहाँ पे आ गया था इंडिया में। इससे क्या हुआ, कांग्रेस के आने से इंडिया में एक पैन इंडिया नेशनलिज्म प्रोवाइड हुआ था। इसकी वजह से जो यहाँ के पीपल थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने ब्रिटिश का विरोध करना फिर से स्टार्ट किया। अब दिल्ली के लोग बस दिल्ली के लिए नहीं लड़ रहे थे, हैदराबाद के लोग हैदराबाद के लिए नहीं लड़ रहे थे, बल्कि दिल्ली के लोग अब ओवरऑल इंडिया के लिए लड़ रहे थे, बंगाल के लोग इंडिया के लिए लड़ रहे थे। तो ये जो ये पैन नेशनलिज्म की एक मुहिम चली थी यहाँ पे, तो इसकी वजह से क्या किया गया, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने ये भी मांग रखी कि जो ये थ्री मेंबर्स आपने हमें लेजिस्लेटिव काउंसिल में दिए इसको इंक्रीज किया जाए। तो 1892 के इंडिया काउंसिल एक्ट में ये मांग एक्सेप्ट की गई और नंबर को इंक्रीज किया गया। फिर फर्दर क्या है कि जो मेंबर्स थे इसके, उनको बजट पे क्वेश्चन पूछने का अधिकार दिया गया। यानी इससे पहले क्या होता था, जो बजट इंडिया पे पास होता था, जो लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स थे उनको क्या था, उनको कोई राइट नहीं था कि वो क्वेश्चन या क्वेश्चन या आंसर उसका दे सके। लेकिन जैसे आज की हमारी पॉलिटी में क्या है, अगर निर्मला सीतारमन कल ये लाएगी, बजट लाएगी, तो every member has a right कि वो उसको क्वेश्चन पूछ सके। तो आप नहीं देख सकते हैं कि ये इंडिया काउंसिल एक्ट में भी ये फीचर था। इसके बाद क्या है कि इसने, इस एक्ट ने एक तो लिमिटेड और indirect provisions for the use of election लाए, यानी कि अगर जो लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है, जो ये लॉ मेकिंग बॉडी थी, इसके जो ऑफिशियल और नॉन ऑफिशियल मेंबर्स थे, बोथ सेंट्रल और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली में, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, उस पर क्या होगा, आप एक लिमिटेड और इनडायरेक्ट इलेक्शंस हो गए। लिमिटेड होने का मतलब है कि हर किसी को वोट देने का अधिकार नहीं था, और ये भी क्या था, इनडायरेक्ट प्रोविजन था, यानी कि पीपल डायरेक्टली वोट दे के नहीं, इनडायरेक्टली यहाँ पे इलेक्शंस होते थे टू प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के लिए। इसके बाद आता है इंडिया काउंसिल्स एक्ट 1909। बेसिकली ये क्या है, इसको आल्सो कहा जाता है Morley Minto reforms. Lord Morley जो थे वो then secretary of state for India थे, और लॉर्ड मिंटो क्या थे, वो वाइसरॉय ऑफ इंडिया थे। इस एक्ट के फीचर्स अगर हम देखें, जो लेजिस्लेटिव काउंसिल, जैसे मैंने आपको बोला ये तीनों के तीनों काउंसिल्स एक्ट किसके रिलेटेड हो गए, लेजिस्लेटिव काउंसिल के। पहले लेजिस्लेटिव काउंसिल एक्ट में क्या तीन मेंबर्स दिए गए, दूसरे में वो इंक्रीज किया गया, और यहाँ पे भी क्या, यहाँ पे कंसिडरेबली ये इंक्रीज किया गया, ये साइज इंक्रीज किया गया, सेंट्रल लेवल पे भी इंक्रीज किया गया और प्रोविंशियल लेवल पे भी इंक्रीज किया गया। Number of central legislative council was raised from 16 to 60।
जो सेंट्रल में थी लेजिस्लेटिव काउंसिल, उसमें इससे पहले 16 मेंबर्स थे और इन 16 मेंबर्स को बढ़ा के किया गया 60। इससे क्या हुआ, जो deliberative functions of the legislative council at both the levels, for example जैसे members were asked allowed to ask the supplementary question. जैसे हमने पढ़ा 1892 में क्या होता था, अगर आपने बजट पास किया किसी मिनिस्टर ने तो यहाँ पे जो मेंबर था वो इसके क्वेश्चन पूछ सकता था, वो इसको एक क्वेश्चन पूछ सकता था और जो बजट की मिनिस्ट्री थी वो उसका रिप्लाई करती थी। लेकिन इसको कोई पावर नहीं दिया था कि फिर वो उस पर दूसरा क्वेश्चन पूछ सके। जो ये है इंडिया काउंसिल एक्ट ऑफ 1909, इसमें क्या होता है, इसमें आपको सप्लीमेंट्री क्वेश्चन की पावर दी गई, यानी अगर आप उस आंसर से सेटिस्फाई नहीं हो then you can ask her और आस्क हिम अनदर क्वेश्चन। इसने फर्स्ट टाइम क्या किया, association of Indians with the executive council. देखिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। इससे पहले जो भी एक्ट्स पास हुई वहां पे किस में चेंज हो रही थी, लेजिस्लेटिव काउंसिल में, यानी कि लॉ बना रहे थे। लेकिन यहाँ पे पहली बार एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, एग्जीक्यूटिव का मतलब क्या होता है, जो लॉ इंप्लीमेंटिंग मशीन होती है उसको एग्जीक्यूटिव कहा जाता है। तो इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909 में एग्जीक्यूटिव काउंसिल में भी चेंज की गई। जैसे सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, एसपी सिन्हा साहब क्या वो फर्स्ट इंडियन बने और जिन्होंने ज्वाइन किया वाइस रॉयस एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, यानी अब एक इंडियन भी था जो इंप्लीमेंट करा सकता था लॉ। इसके बाद क्या आता है, सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर मुस्लिम्स। देखिए दो टर्म्स होती है, एक तो होता है रिजर्व्ड सीट, जैसे एक एरिया है यूपी में, फॉर एग्जांपल कोई एरिया यूपी में है, यहाँ पे यहाँ पे एक एरिया है यूपी के अंदर एक एरिया है, कोई स्टेट है, वहां पे दलित को सीट रिजर्व रखी जाएगी। एक एरिया है जहां पे दलित को सीट रिजर्व रखी जाएगी, लेकिन क्या उस एरिया में मुसलमान भी नहीं रहते होंगे? ऑब्वियसली हिंदू भी रहते होंगे, क्रिश्चियंस भी रहते होंगे। तो इस सीट पे तो लड़ेगा दलित ही, लेकिन वोट मुस्लिम मुसलमान भी करेंगे, हिंदू भी करेंगे, क्रिश्चियन भी करेंगे। इस कंसेप्ट से क्या पता चलता है कि सीट रिजर्व है, लेकिन यहाँ पे कंसेप्ट है सेपरेट इलेक्टोरेट का, यानी कि अगर सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब ये है, अगर यहाँ पे कोई एक सीट है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे केरला में कोई एक इलाका है जहां पे क्या है, बस मुसलमान की मेजॉरिटी है और यहाँ पे बस सेवन टू एट परसेंट हिंदूज हुई, फॉर एग्जाम्पल, ऐसा कुछ नहीं है फैक्ट, लेकिन एग्जाम्पल के लिए हम बोल रहे हैं कि वहां पे बस सेवन एट परसेंट हिंदूज थे एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में। तो ये मुस्लिम्स क्या करेंगे, ये वोट कर सकते और जो ये सेवन एट परसेंट हिंदू है ये वोट नहीं कर सकते। इसका मतलब है सेपरेट इलेक्टोरेट, यानी इलेक्टोरेट के बेसिस पे मुसलमानों को अलग किया गया, यानी मुसलमानों को एक सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया, किसमें, इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909 में। इसके बाद आता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919।
जब भी आपको 1919 याद आए तो आप याद रखना 19 और 19। मैंने ये क्यों बोला, मैं आपको ये आगे समझाऊंगा। बेसिकली क्या होता है इसमें, क्या होता है कि जो मंटेगी और चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स भी इसको कहा जाता है। क्यों? मंटेग सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे इंडिया के और Lord Chelmsford viceroy of India थे। अगर आप यहाँ पे देखोगे, इससे पहले मैंने आपको बोला मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स, ये बोला मैंने मंटेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स। यहाँ पे हमेशा वाइस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो होते हैं वो आगे उसका नाम क्यों लगाया जाता है? क्योंकि जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है वो हायरार्की में वाइस रॉय से अबव होता है। तो यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे इस एक्ट में फॉर द फर्स्ट टाइम एक ऑब्जेक्टिव डिक्लेयर किया गया कि हमें ग्रेजुअल इंट्रोडक्शन करना है for the responsible government of India. Responsible government का मतलब होता है वो गवर्नमेंट जो जवाबदेह हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर कल कॉन्स्टिट्यूशन में कोई चेंज करनी होगी तो जो पार्टी रूलिंग पार्टी है वो क्या करेगी, वो कोई लॉ लाएगी। अगर वो लॉ लाएगी तो उसको जवाब देना है एग्जीक्यूटिव को, उसको जवाब देना हो अदर पार्लियामेंटेरियंस को कि हमने ये लॉ क्यों लिया। इसी का नाम है रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, वो गवर्नमेंट जो जवाबदेह हो। और इंडिया में ये एक फीचर है कि रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है इंडिया में। ये आर्टिकल 74, 75 में भी एनविसाज किया है कॉन्स्टिट्यूशन ने। इस एक्ट के फीचर्स क्या है, जो सेंट्रल को कंट्रोल था प्रोविंसेस पे by demarcating and separating the central and provincial subjects. जो सेंट्रल और प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स थे ये अलग-अलग डिमार्केट किए गए। क्या आपको नहीं लगता जो शेड्यूल 9 है, जो शेड्यूल 7 है, वहां पे यूनियन लिस्ट अलग दिया गया है और स्टेट लिस्ट अलग दिया गया है? यूनियन के क्या पावर्स हो गए, स्टेट के क्या पावर्स हो गए, ये भी यहाँ पे थोड़ा सा तो मेंशन किया गया था। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हिस्ट्री के साथ बहुत सा ओवरलैप भी है। यहाँ पे फिर फर्दर क्या किया गया, जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स थे उनको अब दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, ट्रांसफर्ड और रिजर्व्ड, और हेंस द कंसेप्ट डायआर्की। यानी जब एक तो था पहले सब्जेक्ट्स को दो भाग में डिवाइड किया, एक तो था जिसपे सेंटर बनाएगा कानून और दूसरा जिसपे प्रोविंसेस, और इन प्रोविंसेस को भी दो में भाग किया, जैसे एक पे का, एक थे ट्रांसफर्ड और दूसरे थे रिजर्व, रिजर्व्ड। रिजर्व्ड पे क्या बस ब्रिटिशर्स बनाते थे और ट्रांसफर पे बेसिकली इंडियंस भी बना सकते थे। इसीलिए मैंने आपको बोला कि जब भी आप ये 1919 देखोगे, 19 1 19 2 यानी ढाई दो, तो आपको याद आना चाहिए कि डायआर्की का कंसेप्ट कहाँ पे दिया गया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1990 में।
इसके बाद क्या होता है, introduction for the first time bicameralism. Bicameralism का मतलब क्या होता है कि जहां पे जैसे इससे पहले यहाँ पे क्या होता था, कश्मीर में क्या होता था, जे एंड के में क्या होता था, हमारे पास दो असेंबलीज थी, एक तो था लेजिस्लेटिव काउंसिल और दूसरा था लेजिस्लेटिव असेंबली। कंट्री में इंट्रोड्यूस किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में ही बाइकैमरलिज्म, यानी कि अब दो हाउसेस हो गए। Thus the Indian Legislative Council was replaced by bicameral legislature, यानी जो इससे पहले था लेजिस्लेटिव काउंसिल, अब उसके क्या बन गए, दो हाउसेस बन गए। आज भी अगर आप देखोगे हमारे पास क्या है, लोकसभा प्लस राज्यसभा, यानी आज भी हमें क्या है, दो हाउसेस है, यानी आज भी हमें बाइकैमरलिज्म फॉलो करते हैं। एक तो था अपर हाउस और दूसरा क्या था, लोअर हाउस। और जो majority of the members of both the houses were chosen by direct election. और यहाँ पे अब आप देखोगे कि डायरेक्ट इलेक्शंस होने लगे। इससे पहले क्या मैंने आपको बोला था कि इनडायरेक्ट इलेक्शंस हुए थे, लेकिन इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में डायरेक्ट इलेक्शंस हुए। लेकिन आपको याद रखना है ये डायरेक्ट इलेक्शंस क्या थे, ये क्या हर किसी को वोट देने का अधिकार था? बिल्कुल भी नहीं, ये भी लिमिटेड फ्रेंचाइजी थी, यानी कुछ टैक्स पेयर्स का कुछ एजुकेशन बैकग्राउंड इन्होंने बनाया था, वो खाली वोट दे सकते थे इसमें। अब हम इसके बाद पढ़ेंगे इसके और कुछ फीचर्स, जैसे 3 members of viceroy's executive council. मैंने आपको इससे पहले बोला था कि पहली बार एसपी सिन्हा साहब को क्या बनाया गया, एग्जीक्यूटिव काउंसिल का मेंबर। जो लेजिस्लेट, जो ये एग्जीक्यूटिव काउंसिल था किसका, वाइसरॉय का, इसमें 6 मेंबर्स थे और इन 6 मेंबर्स में इस लॉ में कहा गया कि 3 मस्ट बी इंडियंस, 3 लोग इंडियंस होने चाहिए। लेकिन यहाँ पे और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये 3 कमांडर इन चीफ नहीं बन सकते हैं, यानी जो कमांडर इन चीफ हो गए वो कौन हो गए, वो अभी भी जो अदर हो गए ब्रिटिशर्स की तरफ से। यानी अगर 6 है, 3 तो इसमें इंडियंस हो गए, 3 ब्रिटिशर्स हो गए, लेकिन इन 3 में से कोई भी कमांडर इन चीफ नहीं बनेगा, इन 3 में से कमांडर इन चीफ सिलेक्ट किया जाएगा। और जो public service commission, central public service commission establish किया गया है, यानी जैसे यहाँ पे आज क्या है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, तो ये basically government of India act 1919 में कंसेप्ट लाया गया कि हमारे पास क्या होना चाहिए, एक पब्लिक सर्विस कमीशन होना चाहिए, और उसी को यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया गया फिर 1926 में पब्लिक, और क्या ना-, नाम रखा उसको, सीपीएससी। इसने क्या बोला, इसने एक और पॉइंट बोला कि 10 साल के बाद एक कमेटी अपॉइंट की जाएगी, एक कमेटी अपॉइंट की जाएगी जो देखेगी कि इस कानून की वजह से क्या इम्प्लीकेशंस आई है, क्या इसके कुछ अच्छे चीजें हुई, क्या बुरी चीजें हुई।
और इसने क्या किया, जो प्रिंसिपल ऑफ कम्युनल रिप्रेजेंटेशन था, जो मैंने आपको बोला था सेपरेट इलेक्टोरेट उनको मिला था, मुस्लिम्स को, यहाँ पे सिख्स को भी मिला है, इंडियन क्रिश्चियंस को भी मिला है, एंग्लो इंडियंस को भी मिला है और यूरोपियंस को भी सेपरेट इलेक्टोरेट मिला है। इसके बाद हम देखेंगे साइमन कमीशन। क्या आप यहाँ पे देख रहे हो ये पॉइंट? मैंने आपको बोला था 10 साल के बाद एक कमीशन आएगा, उस कमीशन को क्या करना है, उसको देखना है कि ये जो एक्ट इन्होंने बनाया इसकी वजह से कैसी इम्प्लीकेशंस थी इंडिया पे। लेकिन आपने देखा 1919 के बाद 10 साल होते हैं 1929, लेकिन जो यहाँ पे साइमन कमीशन है वो कब आता है? 1927 में। तो हम कह सकते हैं कि जो ये कमीशन आया ये 2 साल पहले ही आया। और इस कमीशन के क्या थे, 7 मेंबर थे इस कमीशन के। और पॉइंट टू बी नोटेड ये है कि इसमें कोई भी इंडियन नहीं था और इसीलिए इस पे क्या हुआ, इसका विरोध हुआ। और इस कमेटी ने जब अपना रिपोर्ट फिर, इस कमीशन ने जब अपना रिपोर्ट फिर सबमिट किया तो इसमें पहला पॉइंट बोला कि जो डायआरकी आपने लाई है, यानी जो आपने वो रिजर्व्ड, और यहाँ पे मैंने आपसे डिस्कस किया था जो आपने रिजर्व्ड ये वाला पॉइंट, एक सेकेंड, ये जो मैं बोल रहा था ट्रांसफर्ड और रिजर्व्ड कंसेप्ट जो इन्होंने दिया था, इन्होंने बोला कि ये अबॉलिश कीजिए और जो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है वो प्रोविंसेस में भी लागू कीजिए। अभी रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट कहाँ पे थी? बस सेंट्रल लेजिस्लेटिव में। और यहाँ पे बोला गया कि जो आप प्रोविंसेस है, जैसे फिर अब बहुत सारी प्रोविंसेस थी तब 1927 में बोला कि वहां पे भी ये अप्लाई कीजिए। और यहाँ पे एक कंसेप्ट दिया गया फेडरेशन, बोला कि जो इंडियन स्टेट्स है जो अंडर ब्रिटिश जो अंडर ब्रिटिश पोजीशन है डायरेक्टली, और जो प्रिंसली स्टेट्स है, अगर ये चाहे हम मिलके एक फेडरेशन बनाएंगे, लेकिन ये हालांकि हो नहीं पाया क्योंकि जो प्रिंसली स्टेट्स हैं उन्होंने ये एक्सेप्ट नहीं किया। और बोला कि जो कम्युनल इलेक्टोरेट है जो 1909 की वजह से और 1919 की वजह से जो कम्युनल इलेक्टोरेट दिया गया था उसको बोला कि कंटिन्यू करे। फाइनली हम पढ़ने जा रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। तो जो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 लाया है बेसिकली इसमें 321 सेक्शंस थे और 10 शेड्यूल्स थे। अगर आप देखेंगे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, इस एक्ट ने लार्जली इस पे अपना प्रभाव डाला है। तो इसी की वजह से अगर यहाँ पे 3 टू 1 सेक्शंस थे, 10 शेड्यूल्स थे, इसी की वजह से क्या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी एक लेंथी डॉक्यूमेंट बना है। ये भी एक रीजन है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया क्यों लेंथी डॉक्यूमेंट बना है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ने इस पर खा, अच्छा खासा प्रभाव डाला है। जो ये एक्ट है इसको कहा जाता है second milestone towards complete responsible government.
कि अब क्या, इससे पहले हमने पढ़ा था रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, इस एक्ट को कहा गया है कंप्लीट रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट हम बनाएंगे। इस एक्ट के, के कुछ फीचर्स क्या है, देखिए पहला है कि इसने प्रोवाइड किया establishment of all India federation consisting of provinces और प्रिंसली स्टेट्स। जो यहाँ पे मैंने आपको बोला था कि साइमन कमीशन ने बोला कि ए, आप एक एस्टेब्लिश कीजिए एक फेडरेशन, तो इस एक्ट ने वही इनकैलकुलेट किया कि हम एक फेडरेशन बनाएंगे। अगेन फेडरेशन नहीं बन पाई, रीजन क्या था कि प्रिंसली स्टेट्स नहीं चाहते थे। दूसरा पॉइंट क्या था, जो डिवाइड हुआ powers between the centre three lists में हुआ। जो आज का हमारा शेड्यूल नाइन है, शेड्यूल सेवन है, वो क्या है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट है। यानी यूनियन लिस्ट पे बस स्टेट का सेंटर कानून बनाएगा, स्टेट पे स्टेट कानून बनाएगा और कंकरेंट कंकरेंट पे दोनों कानून बना सकते हैं। तो basically government of India act thirteen nineteen thirty five ने एक्सप्लिसिटली मेंशन किया कि यहाँ पे हम एक फेडरल लिस्ट बनाएंगे, यानी जिसको आज कहा जाता है यूनियन लिस्ट। इसमें 59 आइटम्स रखे थे, आज प्रोबेबली इसमें 100 आइटम्स है। प्रोविंशियल लिस्ट बनाया गया और कंकरेंट लिस्ट बनाया गया। रेसिडरी पावर जो होते हैं, रेसिडरी पावर्स का मतलब है अगर कोई कंडीशन है, जैसे कल यहाँ पे एलियंस आते हैं, अगर एलियंस किसी स्टेट में आए और उन्होंने क्या किया, उन्होंने वहां पे कुछ ऑक्यूपेशन या कुछ की, तो ये किस लिस्ट में आएगा, क्या ये यूनियन लिस्ट में आएगा, क्या ये स्टेट लिस्ट में आएगा, क्या ये कंकरेंट लिस्ट में आएगा। ये तो एक ऐसी सिचुएशन है जिसका अभी कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स को भी पता नहीं था। तो ऐसी सिचुएशंस को हम रेसिडरी लिस्ट में लेते हैं पहले। और रेसिडरी लिस्ट आज के जमाने में इंडिया में यूनियन के पास है, यानी सेंटर के पास, सेंटर उस पर कानून बना सकती है। तब क्या होता था, रेसिडरी लिस्ट वाइसरॉय को दिया गया था। और फेडरेशन मैंने आपको बोला ये कभी बनी ही नहीं, क्योंकि जो स्टेट्स थे उन्होंने कभी एक्सेप्ट ही नहीं किया इसको। और जो कंसेप्ट था डायआर्की का, जहां पे ट्रांसफर्ड और रिजर्व्ड सब्जेक्ट्स थे, वो प्रोविंसेस में तो वो क्या हुआ, एबॉलिश हुआ और introduced provincial autonomy in its place, यानी कि प्रोविंसेस को अब पूरा हक दिया गया कि आप कानून बना सकते हो अपना। जो प्रोविंसेस को ये भी अलाउ किया गया कि वो एक ऑटोनॉमस यूनिट की तरह फंक्शन कर सके। बेसिकली ये एक फीचर है फेडरलिज्म का कि फेडरलिज्म में क्या होता है कि जो स्टेट और सेंटर होते हैं उनमें डिवीजन ऑफ पावर्स होता है। तो अगर हम आपको ये क्वेश्चन भी आएगा कि फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ इंडिया किस एक्ट से लाया गया है, तो वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लाया गया है बेसिकली। अगर हम इसके बाद पढ़े कि ये जो मैंने आपको बोला यहाँ पे क्या ऑटोनॉमस यूनिट्स को बोला गया, प्रोविंशियल प्रोविंसेस को ऑटोनॉमस यूनिट्स बनाया गया और बोला गया कि आप एडमिनिस्ट्रेशन कर सकते हो अपने डिफाइंड स्फीयर्स में। मोर ओवर इसके बाद एक्ट ने ये भी बोला कि जो गवर्नमेंट होगी प्रोविंसेस में, गवर्नर को कोई जरूरत नहीं है, गवर्नर को कोई जरूरत नहीं है कि वो ऐसा कोई कानून बनाए।
जिस पे यहाँ पे जो लेजिस्लेटिव मेंबर्स थे वो उसको एक्सेप्ट ना कर सके। यानी गवर्नर को ये पावर दिया गया कि आपको in advice with the ministers responsible to the provincial legislature आपको फैसला देना है। जैसे आज के टाइम पे जो हमारे प्रेसिडेंट होते हैं, क्या वो कोई फैसला डायरेक्टली लेते हैं? बिल्कुल भी नहीं। उसको on the act and on the advice of ministers, council of ministers उसको एक्ट करना पड़ता है। और हालाँकि ये तो 1937 में इफेक्ट में आया और 1939 तक ये डिसकंटिन्यू भी हो गया। इसके बाद adoption of dyarchy at the centre. Provincial state, provincials में, प्रोविंसेस में क्या हुआ था? एबॉलिशन हुआ था डायआर्की का, लेकिन सेंटर्स में क्या होता है? अडॉप्ट होती है डायआर्की। अब जो बाई कैमरलिज्म था ये तो सेंटर में लाया गया था, लेकिन यहाँ पे क्या होता है 1935 में क्या होता है, गवर्नमेंट एक्ट ऑफ 1935 में क्या होता है, ये 11 प्रोविंसेस जो थी इंडिया की उसमें से 6 को क्या दिया गया? बाई कैमरलिज्म। जैसे आज इससे पहले मैंने आपको बोला जे एंड के को भी क्या था, बाई कैमरलिज्म था जे एंड के को भी। यहाँ पे दो हाउसेस थे बेसिकली, लेजिस्लेटिव काउंसिल और लेजिस्लेटिव असेंबली यहाँ पे थे। तब स्टेट ऑफ बंगाल, बॉम्बे, मद्रास, बिहार, आसाम और यूनाइटेड प्रोविंस, जिसको उत्तर प्रदेश भी आप कहते हैं, इसको क्या बनाया गया? बाई कैमरलिज्म, यानी इसके दो सदन हो गए। फर्दर इसने क्या किया, प्रिंसिपल ऑफ कम्युनल रिप्रेजेंटेशन जो 1909 से आता जा रहा है उसको क्या किया, एक separate electorate for depressed class, यानी उसको एक्सटेंड किया गया। जो अब शेड्यूल्ड कास्ट्स थे, वुमेन और लेबर को भी ये एक्सटेंड किया गया। इसके बाद एक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भी प्रोवाइड किया गया, जिसकी करेंसी और क्रेडिट रेगुलेट करने की अथॉरिटी होगी इंडिया में। इसके बाद इसने एक फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, यानी फेडरल का मतलब है सुपीरियर, यानी जो सेंटर में एक्ट करेगी, और ऑल्सो प्रोविंशियल, जैसे यहाँ पे स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन और joint public service commission. Joint public service commission जो दो स्टेट्स, जैसे स्टेट 1 प्लस स्टेट 2, इनके पास इतने फंड्स नहीं है कि अलग-अलग ये पब्लिक सर्विस कमीशन बनाए, तो ये क्या करते हैं, जॉइंटली ये वेंचर करते हैं और अपना एक जॉइंट पीएससी बनाते हैं, उसी को कहा जाता है जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन। इसके बाद इसने एक फेडरल कोर्ट भी लाया 1937 में। बेसिकली जो ये फेडरल कोर्ट है ये आज का सुप्रीम कोर्ट है। जो 1773 वाला सुप्रीम कोर्ट है उसके पास तो कुछ पावर्स थे ही नहीं, जैसे हमने वहां पे पढ़ा था एक्ट ऑफ सेटलमेंट में, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को तो मैक्सिमम पावर्स छीन लिए थे एक्ट ऑफ सेटलमेंट ने। तो यहाँ पे एक जरूरत पड़ी फिर फेडरल कोर्ट बनाने की, जो आज की तारीख में हमारा सुप्रीम कोर्ट है। 1937 में ये सेटअप हुआ। फिर finally the great independence act हम पढ़ेंगे 1947 का। बेसिकली क्या होता है, 20 फरवरी ऑफ 1947 को जो ब्रिटिश पीएम होते हैं एटली, वो क्या बोलते हैं कि जून 30 1948 तक जो इंडिया होगा वो आज़ाद होगा। लेकिन जून थर्टी, जून थ्री 1947 में लॉर्ड माउंटबेटन जो वाइस रॉय थे इंडिया के, वो एक पार्टीशन प्लान बनाते हैं, जिसकी वजह से फिर पाकिस्तान और इंडिया अलग हो गए। तो ये माउंटबेटन प्लान एक्सेप्ट किया, कांग्रेस ने भी एक्सेप्ट किया, मुस्लिम लीग ने भी एक्सेप्ट किया, हालाँकि रिलेंटलेसली ये एक्सेप्ट किया गया, खुशी से नहीं किया गया। That is a question to be discussed in modern history. हम यहाँ पे बोलेंगे दोनों ने एक्सेप्ट किया और फाइनली क्या दिया गया कि जो इंडिया की अपनी एक डोमिनियन बन गई और पाकिस्तान अपनी एक डोमिनियन बन गई और फाइनली जो enactment of India Independence Act 1947 बनाया गया। इसमें क्या हुआ, जो ब्रिटिश रूल, अगर अब आज़ादी हुई तो ब्रिटिश रूल तो ख़त्म होगा और 15 अगस्त को इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ। पार्टीशन ऑफ इंडिया हुआ, टू डोमिनियन स्टेट्स पाकिस्तान और इंडिया बना। वाइस रॉय का जो ऑफिस है उसको अबॉलिश किया गया और एक governor general each for Pakistan, एक पाकिस्तान को और एक इंडिया को दिया गया। इसके बाद ये, और हाँ, ये जो गवर्नर जनरल था ये पार्लियामेंट नहीं, ये ब्रिटिश किंग अपॉइंट करता है और किसके बिहाफ पे, on the advice of dominion cabinet. जो ये कैबिनेट इसको बोलेगी, यानी कि जो डोमिनियन कैबिनेट होगी, जो इंडिया की कैबिनेट होगी, वो जिसको बोलेगी उसको अपॉइंट किया जाएगा गवर्नर जनरल। फिर फर्दर क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज को जो दो domains to frame and adopt any constitution of their respective nation. इसी की वजह से जैसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हमारी यहाँ पे बनी और उसने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूशन बेसिकली बनाया। इसको ये भी पावर दिया गया कि आप कोई भी एक्ट रिपील कर सकते हो ब्रिटिश पार्लियामेंट का, या उसको अडॉप्ट भी कर सकते हैं, इंक्लूडिंग जो इंडिपेंडेंस एक्ट है इसको भी आप रिपील या अडॉप्ट कर सकते हो, whatever. It dropped the title of emperor of India from the, देखिए जो रॉयल टाइटल्स थे किंग ऑफ इंग्लैंड के पास, उसमें लिखा था एम्परर ऑफ इंडिया, इस वाले टाइटल को ड्रॉप किया गया क्योंकि वो अब एम्परर ऑफ इंडिया नहीं रह गए थे। और लॉर्ड माउंटबेटन थे वो फर्स्ट यहाँ पे गवर्नर जनरल बने इंडिया के, और जवाहरलाल नेहरू जो वो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर बने इंडिपेंडेंट इंडिया के। इसके बाद कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली 1946 में भी बनाई जाती है, जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी उसका हम नेक्स्ट लेक्चर में मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में देखेंगे उसका। चलिए कुछ अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करते हैं इस टॉपिक से जो हमने लेक्चर नंबर वन दो पार्ट्स में पढ़ा, पार्ट वन और पार्ट टू में। Historical background of constitution of India, इसके हम कुछ PYQs करेंगे। पहला क्वेश्चन दिया गया है, East India Company got exclusive right of trading in India under the charter granted by Queen Elizabeth in. Basically यहाँ पे मैंने आपको बोला था चार्टर क्या होता है, जिसमें आपको कुछ राइट्स दिए गए रिगार्डिंग द ट्रेडिंग। तो ये एक्ट हमने पहले ही स्लाइड में पढ़ा था, 1600 में ये पास हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in 1765 ईस्ट इंडिया कंपनी दीवानी राइट्स लेती है बंगाल, बिहार और उड़ीसा की। What is the meaning of Diwani rights? Diwani rights का मतलब है एक तो रेवेन्यू और दूसरा सिविल जस्टिस, यानी ऑप्शन ए भी हो सकता है, बी भी, ओ यहाँ पे सी ऑप्शन है बोथ ए बी, तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन आएगा। इसके बाद हम क्वेश्चन करेंगे which of the following action is the act of settlement. तो मैंने आपको बोला था रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 में क्या होता है, supreme court plus government governor general of Bengal जो होते हैं उसमें क्या होता है, पावर ऑफ टसल होती है उनमें। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे फिर इसके बाद अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781 पास किया जाता है, जो उस एक्ट जो टसल होता है उसको रिजॉल्व करने के लिए। तो इसका ऑप्शन आएगा ऑप्शन बी। इसके बाद क्वेश्चन है which act was considered the final step towards the centralisation in British India. मैंने आपको बोला 1773 में क्या होता है, यहाँ पे गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कहा गया, यानी इसको मैंने बोला था आपको फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स सेंट्रलाइजेशन। और फाइनली क्या होता है 1833 में गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कहा गया, तो इसको कहा जाता है फाइनल स्टेप टुवर्ड्स सेंट्रलाइजेशन। तो ऑप्शन सी हमारा ठीक हो जाएगा। Which of the following activities for the first time the legislative and executive functions of the Governor General of Governor General's Council were separated out. यानी यहाँ पे इससे पहले क्या होता था, बस लेजिस्लेटिव थी और बस एग्जीक्यूटिव फंक्शंस थी और लेजिस्लेटिव फंक्शंस थी, वो क्या दोनों एग्जिस्ट नहीं कर रहे थे। कौन सा एक्ट था जब जहाँ पे दोनों फिर आए, मैंने आपको बोला तो चार्टर एक्ट ऑफ 1853 में यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर आएगा। इसके बाद क्वेश्चन है which of the following act was made first attempt to associate Indians with the law making process. तो काउंसिल्स एक्ट जो है इंडिया काउंसिल्स एक्ट 1861 में, वहां पे तीन मेंबर्स जिनका नाम था राजा ऑफ बनारस, महाराजा ऑफ पटियाला और सर दिनकर राव को यहाँ पे लेजिस्लेटिव काउंसिल में लिया गया था। तो इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1861 ऑप्शन 3 करेक्ट आंसर आएगा। Which of the following year Lord Canning established the portfolio system. ये एक ट्रिकी क्वेश्चन हो सकता है। अगर क्वेश्चन आएगा पोर्टफोलियो सिस्टम कब अडॉप्ट हुआ, तो वो इंडियन काउंसिल्स एक्ट में 1861 में अडॉप्ट हुआ, लेकिन इनफॉर्मली ये 1859 में ही लॉर्ड कैनिंग ने दिया था, ये मैंने आपको पढ़ाया है। इसके बाद क्वेश्चन है which of the following act introduced separate electorate for Muslim. मैंने आपको 1909 में पढ़ाया, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 है उसमें क्या था, 1909 पार्ट बी जो है मॉर्ले मिंटो भी जिसको कहा गया, मॉर्ले मिंटो एक्ट भी, उसी में सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर मुस्लिम्स दिया गया। ऑप्शन बी आप Which of the following act introduced the dual scheme of governance, यानी डायआर्किकल। मैंने आपको बोला था डाई आप जब देखना तो आप 1919 मार्क करना, तो यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 हमारा आंसर आएगा। Which one of the following acts was created the Federal Court of India? तो फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया किसमें बनाया गया? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में। That's all from my side in this lecture. हमने इस लेक्चर में historical background of constitution of India में कंसेप्ट भी किया प्लस एमसीक्यूज भी किए एंड हेंस हमने एक कंप्रहेंसिव तरीके से इस चैप्टर को अंडरस्टैंड किया। अगर आपको हमारी चैनल से बेनिफिट हो रहा है, इस लेक्चर सीरीज से बेनिफिट हो रहा है, आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इन लेक्चर्स को अपने फ्रेंड्स तक भी पहुंचाए। टिल देन हमारा जब नेक्स्ट लेक्चर आएगा, till then good bye, have a nice day.